दोस्तों, आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Economics के टॉप 50 ऐसे क्वेश्चन दोस्तों जो 100% परीक्षाओं में रिपीट होते हैं। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लिया तो आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आपके एग्जाम में दोस्तों पूरी इस वीडियो में से दो से तीन क्वेश्चन Economics के आ जाएंगे। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस का कलेक्शन है। पहले क्वेश्चन का आंसर बताइएगा दोस्तों, भारत सरकार ने नोटबंदी की घोषणा कब की? अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपको हर एक क्वेश्चन में दोस्तों दो सेकंड का समय दिया जाएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 8 नवंबर 2016, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस अर्थशास्त्री को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो अभी एग्जाम चल रहा है दोस्तों एसएससी का, उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था। दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा एडम स्मिथ, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए तीसरा क्वेश्चन आता है, एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? देखिए इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा वित्तीय सचिव के, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत में वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी कब से शुरू किया गया था? देखिए जीएसटी को दोस्तों कब से शुरू किया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एक जुलाई 2017 से, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन आता है, मूल्य वृद्धि कर यानी कि वैट भारत में सबसे पहले किस राज्य में लागू हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को, एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाता है दोस्तों। पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? देखिए सही उत्तर होगा दोस्तों हरियाणा में सबसे पहले लागू हुआ था, यानी कि C is the right answer. मेरे प्यारे दोस्तों अगर आप यूट्यूब की किसी भी वीडियो का PDF Download करना चाहते हैं जो अभी मैं अपलोड कर रहा हूं, तो आप Only Top Study app को तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, या फिर आप प्ले स्टोर पे जाके Only Top Study app को सर्च करेंगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे तो डाउनलोड करके सबसे पहले तो फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा, क्योंकि सारी PDF दोस्तों आप सभी को मैं फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहा हूं और इसमें काफ़ी मेहनत और काफ़ी खर्चा भी होता है। तो प्लीज़ आपसे सिर्फ इतना चाहता हूं कि आप फाइव स्टार की रेटिंग करें और सपोर्ट करें Only Top Study app को। इसमें दोस्तों जो सेकंड ऑप्शन है यूट्यूब फ्री PDF, इसमें आपको PDF मिल जाती है। डेली Current Affairs की PDF दोस्तों Current Affairs वाले सेक्शन में मिल जाती है। दोस्तों 6000 क्वेश्चन आंसर्स की इसी प्रकार के क्वेश्चन आंसर्स मैंने इसमें कवर किए हैं। ये एक मास्टर PDF है जो कि मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं। अगर आप इस PDF को पढ़ते हैं तो आपको ल्यूसेंट या उसके जैसी कोई भी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें कलेक्शन है दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का और सारे सब्जेक्ट का। इसको आप हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर से भी परचेज कर सकते हैं। दोस्तों छठा क्वेश्चन आता है, भारत में प्रथम कृषि गणना कब की गई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो जल्दी से आंसर बताइए। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1970 में दोस्तों, यानी कि C is the right answer, ये आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों सातवां क्वेश्चन है, किसे प्लास्टिक मनी कहा जाता है?
मेरे प्यारे दोस्तों, किसे प्लास्टिक मनी कहा जाता है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, क्रेडिट कार्ड को दोस्तों प्लास्टिक मनी कहा जाता है, यानी कि B is the right answer. देखिए आठवां क्वेश्चन आता है, आर्थिक नियोजन यानी कि इकोनॉमिक प्लानिंग एक विषय है। दोस्तों ये भी बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है और बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। इकोनॉमिक प्लानिंग दोस्तों समवर्ती सूची का एक विषय है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नौवां क्वेश्चन आता है, उत्पादन यानी कि प्रोडक्शन के चार कारक हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। तो राइट आंसर दोस्तों रहेगा भूमि, श्रम, पूंजी और संगठन, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर सेशन अच्छा लगता है तो दिल से लाइक किया करें और अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर कर दिया करें। देखिए दसवां क्वेश्चन है, दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? ये क्वेश्चन एग्जाम में बार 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 रिपीट होता है दोस्तों। राइट आंसर रहेगा महालनोबिस मॉडल पर, यानी कि ऑप्शन दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आता है, भारत में राष्ट्रीय आय को मापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला आधार वर्ष क्या है? और देखिए मैंने हर टॉपिक पर दोस्तों वीडियो बनाई है और हर एक टॉपिक की मैंने अलग प्लेलिस्ट भी बनाई है। जैसे हिस्ट्री की अलग प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इकोनॉमिक्स की अलग मिल जाएगी, ज्योग्राफी की अलग मिल जाएगी, पॉलिटी की अलग मिल जाएगी और उन सभी प्लेलिस्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं प्लेलिस्ट से। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है और यहाँ पर राइट आंसर रहेगा दोस्तों 2011 से 12, यानी कि राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, कॉफी बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए कॉफी बोर्ड का मुख्यालय मेरे प्यारे दोस्तों बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है, यानी कि option A is the right answer. देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब लागू किया गया था? देखिए तेरहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1948 में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत में सर्वप्रथम तेल कुआं कहाँ खोदा गया था? दोस्तों भारत में सर्वप्रथम तेल कुआं कहाँ खोदा गया था? राइट आंसर रहेगा डिगबोई में, यानी कि option A is the right answer. देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, केंद्र सरकार के राजस्व का मुख्य स्रोत क्या है? मेरे प्यारे दोस्तों केंद्र सरकार के राजस्व का मुख्य स्रोत क्या है? तो राइट आंसर रहेगा निगम कर, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। देखिए सोलहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में शेयर बाजार के कार्य को नियंत्रित करता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा security exchange board of India, यानी कि सेबी। तो राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आता है, छिपी हुई बेरोजगारी अधिकांश ग्रामीण क्षेत्र में देखने को मिलती है, इसका मुख्य कारण क्या है? और ये बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से आंसर बताइए। देखिए राइट आंसर रहेगा भूमि पर जनसंख्या का अतीत दबाव, यानी कि राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आता है, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी? देखिए राइट आंसर रहेगा पंतनगर में दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई की लेखा अवधि क्या है? तो आरबीआई की दोस्तों लेखा अवधि क्या है? तो जुलाई से जून दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि D is the right answer. Question number twenty है, निम्नलिखित में से कौन भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा नीति आयोग, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, विश्वव्यापी व्यापी मंदी, महामंदी सॉरी द ग्रेट डिप्रेशन दोस्तों जिसको बोला जाता है, कब हुई थी? ये भी बहुत बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ उनतीस में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, किसने साधारण संतुलन सिद्धांत दिया दोस्तों, यानी कि जनरल इक्विलिब्रियम दिया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका बिल्कुल लियोन वाल्सर, यानी कि दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिडबी की स्थापना की गई है। देखिए सिडबी की स्थापना मेरे प्यारे दोस्तों लघु उद्योग को वित्तीय वित्तीय प्रदान करने के लिए की गई है, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा आपका B right answer. Question number twenty four है, रखो या निकालो यानी कि हायर एंड फायर नीति किसे किससे संबंधित है? मेरे प्यारे दोस्तों हायर एंड फायर जो नीति है ये पूंजीवादी यानी कि कैपिटलिज्म से संबंधित है, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों सेशन अच्छा लग रहा है तो दिल से एक बार कमेंट कर देना कि सर आपकी जो मेहनत है वो कैसी लगी आपको, बस इतना बता देना। भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में, यानी कि ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? भारत में दोस्तों राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है केंद्रीय संख्यायिकी संगठन, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? मेरे प्यारे दोस्तों भारत का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो राइट आंसर रहेगा कपड़ा उद्योग, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एलआईसी की स्थापना कब की गई थी? तो एलआईसी की स्थापना मेरे प्यारे दोस्तों 1956 में की गई थी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो यानी कि लोगो क्या है दोस्तों, ये आपको बताना है। तो मेक इन इंडिया का लोगो सभी ने देखा ही होगा दोस्तों, उसमें क्या दिखता है आपको? बिल्कुल सही, शेर दिखता है, तो right answer is option A. अगला क्वेश्चन आता है, भारत में सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत में दोस्तों सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य है गुजरात, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, ग्रेशम का नियम निम्न में से किससे संबंधित है? मेरे प्यारे दोस्तों ग्रेसर का, ग्रेशम का नियम निम्न में से किससे संबंधित है? तो राइट आंसर रहेगा मुद्रा के प्रचलन से, यानी कि ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। बत्तीसवां क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा राष्ट्रीय विकास परिषद की, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। तैंतीसवां क्वेश्चन है, टेलीफोन नेटवर्क की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तीसरा स्थान है, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, आय और खपत यानी कि इनकम एंड कंजप्शन किस प्रकार आ, प्रकार से संबंधित है? तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही है, सीधी संबंधित है, डायरेक्ट रिलेशन है दोस्तों इनकम और कंजप्शन का। डायरेक्ट रिलेशन का मतलब समझा देता हूं दो सेकंड में दोस्तों। इनकम ज़्यादा होगी तो खर्चे ज़्यादा होंगे, इनकम कम होगी तो खर्चे कम होंगे, ये डायरेक्ट रिलेशन है। तो ये आपको बस समझना है इतना सा। भारत में दोस्तों कपड़ा मिलों की संख्या सर्वाधिक कहाँ है? राइट आंसर दोस्तों रहेगा मुंबई में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, निर्धनता का दुष्चक्र यानी कि वाइकस सर्कल ऑफ पॉवर्टी की अवधारणा किसने दी? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, रेगनर नरकेस, यानी कि राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा बी राइट आंसर, ये आपको याद रखना है। मार्केट इकोनॉमिक वह है जो मेरे प्यारे दोस्तों जो सरकारी नियंत्रण से मुक्त है, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। अड़तीसवां क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था का पॉइनियर किसे कहा जाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही दोस्तों डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन मेरे प्यारे दोस्तों 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन में किया गया था, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 40 है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना यानी कि केसीसी किस वर्ष शुरू की गई थी? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ अट्ठानवे में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई।
क्वेश्चन नंबर 41 है, तरल स्वर्ण यानी कि लिक्विड गोल्ड किसका प्रचलित नाम है? तो लिक्विड गोल्ड जो है मेरे प्यारे दोस्तों ये पेट्रोलियम का प्रचलित नाम है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। बयालीसवां क्वेश्चन है, भारतीय सांख्यिकी संस्थान आईएसआई कहाँ स्थित है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा कोलकाता, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43 है, भारत में आर्थिक नीति किसके द्वारा बनाई और लागू की जाती है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा भारतीय रिजर्व बैंक, यानी कि C is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, छिपी हुई बेरोजगारी की परिभाषा क्या है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य है, यानी कि राइट आंसर is सी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब की गई थी? तो वैसे मैंने सभी दोस्तों जितने भी विश्व संगठन हैं उन पर एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, उनके स्थापना और उनकी उनसे रिलेटेड जितने भी हेडक्वार्टर है सब कुछ मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें वो भी आप अलग से जाकर के देख सकते हैं। राइट आंसर उन्नीस सौ पचानवे हो जाएगा, यानी कि A right answer. Question number 46 है, निम्नलिखित में से कौन सी एक गैर संवैधानिक संस्था है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा नीति आयोग दोस्तों एक गैर संवैधानिक संस्था है, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है क्योंकि सभी स्टूडेंट सोचते हैं कि एक संवैधानिक संस्था है। दोस्तों थर्ड वर्ल्ड शब्द का प्रयोग किनके संदर्भ में किया जाता है? तो 47 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर इज विकासशील देश, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48 है, भारत के संविधान में बजट को क्या कहा जाता है? मेरे प्यारे दोस्तों भारत के संविधान में बजट को वार्षिक बजट स्टेटमेंट कहा जाता है, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। बजट पर अभी वीडियो बनाई थी, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो देख लेना भाई। अगला क्वेश्चन आता है, ताती पाका तेल शोधन कारखाना किस राज्य में स्थित है? दोस्तों आंध्र प्रदेश में स्थित है, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 50 है, किसने कहा आपूर्ति अपनी खुद की मांग पैदा करती है, supply creates its own demand. दोस्तों राइट आंसर रहेगा जेबी से ने कहा था, यानी कि राइट आंसर इज बी, और ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योग पर जोर दिया गया? तो राइट आंसर दोस्तों रहेगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, और ये क्वेश्चन रिपीटेड होने वाला क्वेश्चन है। राष्ट्रीय किसान आयोग यानी कि नेशनल कमीशन ऑफ फार्मर का गठन कब किया गया था? 2004 में किया गया था, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। भारत में मुद्रा की दशमलव प्रणाली कब अपनाई गई?
दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो सही उत्तर 1 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन हो जाएगा, यानी कि option A is the right answer. मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो का टेस्ट क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो जल्दी से आंसर बताइए। और साथ ही साथ दोस्तों ये भी बताइए कि 53 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं। अप्रोक्स बता सकते हैं, एग्जैक्ट नहीं बता पा रहे होंगे तो। और इस वीडियो की PDF आप हमारे दोस्तों Only Top Study App से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये PDF आपको मिलेगी यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जा करके। यहाँ से आपको धीरे धीरे देखिए, एकदम से सारी PDF नहीं मिलेगी, जो वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसी की PDF यहाँ पे मिल जाएगी। और ध्यान रखना दोस्तों, PDF अभी नहीं मिलेगी रात में, ये वीडियो डेली रात को आती है, रात में नौ बज के दस मिनट पंद्रह मिनट पे, और PDF दोस्तों नेक्स्ट सुबह मॉर्निंग में नौ बजे मिलती है। तो आप पेशेंस बनाए रखिएगा। और अगर आपको ये एप्लीकेशन अच्छा लगे दोस्तों, ईजी टू फ्रेंडली लगे, आ, मतलब यूज़, आ, यूज़ आपको अच्छे से करना आ रहा है, तो आप रेटिंग भी कर सकते हैं। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की दोस्तों PDF को मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं, जिसमें Economics के क्वेश्चन मिल जाएंगे, polity, geography, history, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, सारे क्वेश्चंस इसमें है दोस्तों। और ये एक मास्टर PDF है दोस्तों। अगर आप इस PDF को पढ़ते हैं तो इसके बाद आपको कोई लूसेंट या फिर कोई ऐसी बुक नहीं पढ़ने की जरूरत पड़ेगी जिससे आपको दोस्तों बहुत टाइम लगा के पढ़ना पड़ता है, ठीक है ना। तो आप इसे वेबसाइट, हमारे व्हाट्सअप नंबर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।